कानून ब्यवस्ता को लेकर पूरु अपमुख्यमंत्री दुशेन चुटाला ने जहां मुख्यमंत्री नैपसंग सेनी की कारेपनारी पर सवाल उठाए तो उन्होंने पूरु अनिलबिज की पीड भी थपत पाईज थी उन्होंने पूरु मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता भबंदर सेंग हुड़ा पर भी तंज कसा वोई हर्याणा की एक राज्यसवा सीट के चुनाव को लेकर भी बड़ा एलान किया कानून विवस्ता को लेकर पूर्व उप मुख्य मंतरी दुशन चोटाले में जोहां मुख्य मंतरी नायप सिंग साने की कारपणाली पर सवाल उठाए वही उन्होंने पूर्व ग्रा मंतरी अनिल विच की भी पीट थप थपाई पिश्वे एक सप्ता में हर्याणा में घटेत अपरादी कट्टाओं का भीवरा देते हुए उन्होंने कहा कि इससे अच्छे तुव विच साहब ते उन्होंने कहा कि मुख्य मंतरी नायप सैनी तुवरा ग्रेय विभाग को अपने पास रखने का नतीजवा है और मैं सैनी साहब को सला दूंगा कि प्रदीश में एक फुल टाइम ग्रेय मंतरी होना सुनिश्वित करें कि जो पिछले एक सप्ता के अंदर है कि प्रदेश में बड़ी खराब हुई है वो कानून विवस्ता है मैं अगर पिछले एक अफ़ते की कटिंज आपके सामने रखें तो अलग-अलग जिलों में इतनी गटना हुई है जो शायद पिछले बीस सालों में एक अफ़ते में भी कभी रिकॉर्ड ना यह साफ दिखाता है कि अरियाना प्रदेश के मुख्य मंतरी ने जो ग्रेय विवाग अपने पास रखा है उसका पूरा फेलियर इससे तो विजसा भी ठीक थे जो ग्रेय मं प्रदेश में हो तो पानौन विवस्ता सुद्रेग वाई हर्याणा की एक राचसवा सीट के चुनाव को लेकर उन्होंने एलांग किया कि अगर कॉंग्रस प्रदेश के किसी प्रतिस्टित व्यक्ती कॉमन वेल्थ ओलम्पिक्स वर्डपादाग विजुएता खिलाडी को स देश के लिए गोल्ड मेडल लेकर आयवा है देश के लिए निरंतर कॉमन वेल्थ ऐसिन गेंड़ ओलम्पिक्स के अंदर हिस्सेदारी कर पाया है उनको आगे लाने का काम परना ची और मुझे नहीं लगता ऐसा कोई वेक्ती आएगा चो चाहे कॉंग्रेस हो चाहे जन्ना अधन भी करेंगे और ये पहला आफसर आएगा जब भारतिय जन्ता पार्टी को एककड़ा मुकाबला भी देखेंगे हार दीत तो शिखेंगे दो पहलो हुआ है और लीडर ओपोजीशन का ये कहना कि हमारे पास नंबर नहीं है तो कॉम्रेस की आर्गों पहले दिखाता है वहीं विजबपी की वज़े से जननाएक जन्ता पार्टी को नुकसान हुआ है अब हम संगठन को मजबूत करेंगे और सभी 90 विदानसवा छेत्रों में जाएंगे बेराल देखना भी होगा कि दुशन चोटारा द्वारा कॉंग्रोस को समर्तन देनी के एलांग के बाद कॉंग्रोस के राधसवा चनाव के लिए कोई उमीदवार मैदान में उतारेगी टोटल टीवी के लिए अनिल कुमार की रिपोर्ट